नमस्कार साथियों स्वागत है आप सभी का डेली रोजगार की एक नई वीडियो पर जहां पर मद्द परदेश आंगनवाडी बिभाग भरती 2024 की जानकारी नयादिस के मताबिक आप सभी महिलाओं को प्राप्त होने वाली है जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं कि कुल पद 13146 जारी किये गए हैं जिसमें आगनवाडी सहाई का और महिला सुपरवाइजर पदों पर भरती होने वाली है जिसकी जानकारी हाल ही में हुई बैठक के मताबिक परदान की गई है यदि आप भी पांचवी पास महिला हैं तो आपके लिए आवेदन का काफी अच्छा मौका प्राप्त होने वाला है जिससे जोड़ी पूरी जानकारी आज आपको इस वीडियो के माध्यम से मिले वाली है तो किरप्यकर आप सभी महिलां यहां परांत तक जोड़ी रहकर प परदेश में संचालित 12600 मिनी आंगनवाडी केंद्रों को पून आंगनवाडी केंद्रों में उन्यन का निर्णय लिया गया है यह अध्यक्षता मुख्यमंत्री डॉक्टर यादाव जी की रही जिसमें मंत्री परिसद में यह निर्णय जारी हो चुका है आपको बता दे क मुख्यमंत्री डॉक्टर यादाव की अध्यक्षता में मंत्री परिसद की बैठक मंत्रालाय में हुई जिसके मुताबिक वर्तमान में संचालित 12600 मिनी आंगनवाडी केंद्रों को पून आंगनवाडी केंद्र में उन्यन किये जाने का निर्णय लिया गया है और लेखनी है कि मिनी आंगनवाडी केंद्रों में एक आंगनवाडी कारेकरता का प्रावधान है निर्णय अनुसार इन मिनी आंगनवाडी केंद्रों को नियन के बाद एक पद आंगनवाडी कारेकरता का एवं एक पद आंगनवाडी सहायका का होगा इस प्रकार से 25 आंगनवाडी के चंदरों पर एक परिवग्षक के मान से कुल 476 परिवग्षक के पद सूरीज़ित किया जाएंगे. इसके लिए खर्च का भी अनुमान सरकार द्वारा जारी कर दिया गया है यदि आप भी महिला हैं और पांच वी के सास साथ आपने इसना तक पास कर रखी है तो आपके लिए सहाई का और सुपरवाइजर पद पराविदन का मौका प्राप्त होने वाला है जिसका विस्तरत नोटिफिकेशन आपके लिए आधिकार एक पोर्टल पर प्राप्त होने वाला है यह जानकारी आपके लिए मदपर्दिस ब्यापम पोर्टल पर प्रदान की जाएगी अब तक के लिए आपको केवल यहाँ पर बैठक के मताबिक दी गई खवर प्रदान की गई है जैसे ही नोटिफिकेशन जारी होता है आपके लिए निर्धर समय के भीतर आविदन का मौका प्राप्त होगा और आप सभी महिलाएं सहाई का और सुपर्वाइजर जैसे पदों पर आविदन कर सकेंगी और नौकरी प्राप्त कर सकेंगी तो यहाँ पर केवल महिलाओं के लिए इस भरती में आविदन का मौका प्राप्त होने वाला है तो आप सभी मही लाएं इंतजार करें जैसे ही नोटिशी किसन आता है आपको यहाँ पर सबसे पहले जानकारी दी जाएगी तो आप तक के लिए तना ही ऐसी ही ख़बरे हमारे चैनल से जुड़ी रहकर देखती रहें धन्यवाद